कृषि शिक्षा नगरी उदयपुर के ROYAL संस्थान से एक बार पुनः आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, आपका ROYAL संस्थान ICAR जो एग्रीकल्चर की जितनी भी यूनिवर्सिटीज होती है उनके एडमिशन के लिए ICAR का देश का सबसे बड़ा एग्जाम होता है जो कि NTA conduct करवाता है। 2022 के अंदर ROYAL इंस्टीट्यूट की तरफ से एग्रीकल्चर वर्ग में पूरे देश के अंदर सोनिका जाट की फर्स्ट रैंक रही। इसके अलावा 400 से ऊपर बच्चे देश की टॉप यूनिवर्सिटीज में पढ़ने गए। और मैं आपको बताना चाहूँगा, IRI जो फर्स्ट टाइम इस बार जो है काउंसलिंग में शामिल हुआ था, यूजी के लिए कोर्सेज उन्होंने चालू किए फर्स्ट टाइम, उसमें 10 से ऊपर बच्चे ROYAL इंस्टीट्यूट के सेलेक्ट होके गए। इसके अलावा 2021 की बात करता हूं ICAR की, तो उसमें भी 200 से ऊपर बच्चे ROYAL इंस्टीट्यूट के सेलेक्ट होके गए थे। मैं स्टेट लेवल के एग्जाम की अगर बात करता हूं JET 2022 की, तो किशन भाकर की पूरे राजस्थान के अंदर 415 नंबर के साथ में फर्स्ट रैंक रही। टॉप 10 के अंदर अलग अलग वर्ग के अंदर 30 से ऊपर बच्चे ROYAL इंस्टीट्यूट के रहे। सैकड़ों बच्चे सेलेक्ट होके राजस्थान की अलग अलग यूनिवर्सिटीज में गए। इसके अलावा जो CUET का जो एग्जाम है उसके थ्रू देश की जितने भी यूनिवर्सिटीज है, स्पेशली सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, उनमें एडमिशन होते हैं। BHU भी उनमें से एक है। लास्ट ईयर CUET के थ्रू BHU के अंदर कई बच्चे ROYAL इंस्टीट्यूट से सिलेक्ट होके गए, जिनमें से सोनिका जो है आपकी, सॉरी ये साक्षी पालीवाल जो है आपकी राजसमंद से, इसके 100 परसेंटाइल आए। इसके साथ में कई बच्चे जो है एग्रीकल्चर से BSc करने का सपना बच्चों ने BHU में साकार किया। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि CUET के जरिए कितनी ऐसी यूनिवर्सिटीज है जिनके अंदर जो है CUET के थ्रू एग्रीकल्चर के जो कोर्सेज है उनमें एडमिशन होंगे। मैं आपको अभी जो यूनिवर्सिटीज बता रहा हूँ ये सभी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हैं। इसके अलावा कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज भी जिनकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ से नहीं दे रहा हूँ। मैं केवल गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज है उन्हीं के बारे में बताऊंगा, जिसके अंदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, स्टेट यूनिवर्सिटीज, इसके अलावा कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज शामिल है। अब अपन देखते हैं, सबसे पहले आपका यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी आती है वो है BHU, Banaras Hindu university, जो कि आपका यूपी के अंदर है। यूपी के अंदर जो आपका BHU है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। कोर्स का नाम है BSc agriculture. BSc agriculture में अगर आपको जाना है, BHU में जाना है, तो आपको जो है पेपर के कौन से डोमेन सब्जेक्ट आपके रिजल्ट में काउंट किए जाएंगे वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखो PCM, या तो आप पेपर PCM से देंगे या फिर आप PCB, या पेपर आप PCB physics chemistry biology से देंगे, या फिर आप BCA किससे देंगे, BCA मतलब ABC, agriculture वाला बच्चा ABC से दे सकता है, या फिर PCM वाला भी, जो भी कॉम्बिनेशन है तीनों, इनमें से कोई एक सब्जेक्ट लेके आप पेपर दे सकते हो। PCB का बच्चा ABC से पेपर दे सकता है, जैसा कि लास्ट ईयर भी बच्चों ने दिया। तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि BHU में जाने के लिए, एग्रीकल्चर से BSc करने के लिए आपको पेपर अटेंड करना होगा PCM, PCB और ABC, इनमें से कोई एक ग्रुप आपको चूज करना है। Clear cut. अब अपन देखेंगे Vishwa Bharati university BSc agriculture course में अगर आपको एडमिशन लेना है तो या तो आपके पास होना चाहिए PCM, या फिर आपके पास होना चाहिए PCB, या फिर आपके पास होना चाहिए PCA। इसका मतलब यहाँ ABC का ऑप्शन नहीं है। कोशिश कराई जाएगी, बोला जाएगा, बच्चों के द्वारा रिक्वेस्ट की जाएगी कि भाई सर आप जो है ABC का ऑप्शन दो, लेकिन कई बार रिक्वेस्ट नहीं मानी जाती, यूनिवर्सिटीज के ही कई बार रूल चलते हैं और वो अगर ABC से अलाउ नहीं करते हैं तो उस केस के अंदर आपको पेपर किससे अटेंड करना पड़ेगा, PCA से। तो हाल फिलहाल आपको वहाँ क्या लेना पड़ेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, एग्रीकल्चर। तो आपको पेपर अटेंड करते वक्त जो है जो डोमेन सब्जेक्ट जब आप लोगे उस टाइम आप फिजिक्स भी ले सकते हो। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया जिसमें ऑनलाइन फॉर्म भर के मैंने आपको बताया, उसमें मैंने बताया था आपको कि किस तरीके से आपको डोमेन सब्जेक्ट लेने हैं, ठीक है। अगर आपको इस यूनिवर्सिटी में जाना है तो PCA से आपको पेपर देना चाहिए या देना पड़ेगा, हाल फिलहाल जो डिटेल है उसके अकॉर्डिंग। लास्ट ईयर भी इनका यही कंडीशन था। नेक्स्ट है नागालैंड यूनिवर्सिटी, बीएससी एग्रीकल्चर की अगर मैं बात कर रहा हूं तो आपको केवल एग्रीकल्चर के नंबर काउंट किए जाएंगे। लास्ट ईयर जो है नागालैंड जो यूनिवर्सिटी है उसके अंदर भी जो ये एग्रीकल्चर जो सब्जेक्ट है इसी को कंसीडर किया गया था। अगला है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी जो आपकी बीएससी हॉर्टिकल्चर के लिए है। हम जनरली बच्चों को बोलते हैं और कई बच्चों को पता भी होगा, हम ये चाहते हैं कि बच्चा 4 साल की डिग्री करे तो सबसे पहले agriculture, general agriculture, agriculture honours से डिग्री करें, न कि वो हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री, फिशरीज इनसे करें। क्योंकि यदि आपने बीएससी एग्रीकल्चर से कर ली और आपकी इच्छा है कि मैं हॉर्टिकल्चर से एमएससी पीएचडी करूं तो आपके पास ऑप्शन रहता है। तो कोई बच्चा अगर दो ऑप्शन बच्चे को मिल रहे हो तो मैं सबसे पहले चाहूंगा कि वो बीएससी एग्रीकल्चर में जाए। लेकिन यदि किसी बच्चे के पास कोई ऑप्शन दूसरे नहीं बच रहे, उतने नंबर बच्चे के नहीं आ रहे, तो आपके ये यूनिवर्सिटी जो है हॉर्टिकल्चर से बीएससी कराने के लिए इस बार जो है सीयूईटी में ऐड हुई है। और यहाँ पर आपकी कंडीशन है पीसीएम या पीसीबी या फिर आपका पीसीए या फिर एबीसी। मतलब एबीसी सब्जेक्ट दे के भी आप कहाँ जा सकते हो, हेमवती नंदन जो आपकी बहुगुणा यूनिवर्सिटी है वहां पे आप जा सकते हो। फिर आपकी विक्रम यूनिवर्सिटी बीएससी एग्रीकल्चर में भी है इसका ऑप्शन आपका, और हॉर्टिकल्चर का भी है। तो जब आप डोमेन सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लोगे उसके बाद में जब आप इसकी बात करोगे यूनिवर्सिटी सिलेक्शन की, तो इस यूनिवर्सिटी को आपको दो बार सेलेक्ट करना है। एक तो कहाँ करोगे, बीएससी एग्रीकल्चर के लिए, और एक बार बीएससी हॉर्टिकल्चर के लिए, यदि आप चाहो तो। मैं आपको बता देता हूं, जब अपन फॉर्म भर रहे हैं तो केवल अपने पास ये ऑप्शन है, ये कतई कंपलसरी नहीं है कि आपको इनमें जाना ही पड़ेगा। जब अपनी इच्छा होगी, जब रिजल्ट आ जाएगा सीयूटी का और अलग अलग यूनिवर्सिटी जब अपने एप्लीकेशन फॉर्म निकालेगी काउंसलिंग के लिए, तब अपनी मर्जी पड़ेगी उस कोर्स के लिए अपने अप्लाई करेंगे, कोई बाध्य नहीं है। तो अभी अगर आप फॉर्म में इनको सेलेक्ट कर लेते हो तो भी कोई गुनाह नहीं होगा, न कोई डायरेक्ट आपका यहाँ एडमिशन होने वाला है। इसलिए आप चॉइस के टाइम, इस टाइम यूनिवर्सिटी चॉइस भर रहे हो उसमें आप इनको डाल सकते हो, केवल एग्रीकल्चर के नंबर ही आपके यहाँ काउंट होंगे। नेक्स्ट आपकी बरकतुल्ला जो यूनिवर्सिटी है, वो जो है बीएससी एग्रीकल्चर के लिए जो ले रही है, ये किस किस के नंबर काउंट करेगी? या तो केवल एग्रीकल्चर से पेपर दोगे एग्रीकल्चर के नंबर काउंट कर लेगी, बायोकेमिस्ट्री से दोगे तो केवल उसके कर लेगी, केवल बायोलॉजी, इसके अलावा बायोटेक्नोलॉजी, मैथमेटिक्स, इन सब्जेक्ट के किसी एक के नंबर ये काउंट करेंगे जिससे आप काउंसलिंग कराना चाहते हो। अब देखो आपका है अगला शोभित यूनिवर्सिटी, डीम्ड यूनिवर्सिटी है और बीएससी एग्रीकल्चर के लिए एडमिशन ले रही है। इसको क्या चाहिए? केवल जनरल टेस्ट का आपको पेपर देना है। जनरल टेस्ट के अंदर आपका current affairs, normal GK, aptitude ये सब शामिल रहते हैं। नॉर्मल पेपर आता है तो जनरल टेस्ट से दोगे तो ही यहाँ आप एलिजिबल रहोगे काउंसलिंग कराने के लिए। ऐसे ही आपकी जो गांधी रूरल यूनिवर्सिटी है उसमें भी आपको जनरल टेस्ट के थ्रू ही एडमिशन मिलेगा। और ये दयालबाग एजुकेशन इंस्टीट्यूट जो है यूपी में आपका बीएससी एग्रीकल्चर के लिए, इसमें भी आपको जनरल टेस्ट एंड बायोलॉजी इन दो के नंबर आपके काउंट होंगे। कुल मिला के मैंने ऊपरी तौर पे पूरी जानकारी दे दी है कि यदि आप इन यूनिवर्सिटीज में जाते हो तो आपको क्या डोमेन सब्जेक्ट लेने होंगे। तो आपको डोमेन सब्जेक्ट क्या चूज करने हैं? एग्रीकल्चर, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, एक एग्रीकल्चर के बच्चे के लिए बता रहा हूं, साथ में आप फिजिक्स भी ले सकते हो और जनरल जो आपका जनरल टेस्ट है वो भी ले सकते हो। इन पांचों को आप ले सकते हो। यदि आप 3 ही सब्जेक्ट लेते हो तो फॉर्म की फीस कम लगती है, और अगर आप 3 से ज़्यादा 7 तक लेते हो तो उसकी अलग फॉर्म फीस है, और अगर आप 7 से ज़्यादा 10 तक लेते हो तो फिर और ज़्यादा फीस है। तो मैं एग्रीकल्चर के बच्चे को इतना ही सजेस्ट करूंगा कि वो 3 से ज़्यादा मतलब जनरल टेस्ट जरूर ले, जनरल टेस्ट जरूर ले और फिजिक्स जरूर ले, ताकि बाद में आपके पास ऑप्शन की कमी नहीं रहे। आई बात समझ में? आपने पूरा वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। इसके साथ में ही हमारी जो टीम के द्वारा जो ऑफर चल रहे हैं आपके लिए, मात्र 2000 रुपए के अंदर हम आपको CUET का पूरा कंप्लीट कोर्स अवेलेबल करा रहे हैं। आप कोर्स हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं और अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आपका वीडियो होगा वो CUET से रिगार्डिंग में लाऊंगा, ताकि कोई भी डाउट आपके सोल्व कर सकूं। अब डाउट कौन से होंगे उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करें, ताकि अगले वीडियो में उनको शामिल कर सकूं। आपने पूरा वीडियो देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you very much.